तो आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी कैंडी घर पर ही। ये देखिए, ये देखने में लग रही ना बिल्कुल मार्केट जैसे, तो इनको हमने घर में बनाया है और इसको बनाने में कोई टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है। मुश्किल से पाँच मिनट से दस मिनट के अंदर ये हेल्दी और टेस्टी कैंडी बन के तैयार हो जाती हैं। तो आप भी अब घर पे कभी भी आपका मन करे, बच्चों का मन करे तो आप बाहर से ना ख़रीद के आप घर में बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से घर की रखी चीज़ों से हम बना सकते हैं और ये हेल्दी भी होती हैं और टेस्ट में तो लाजवाब होती ही हैं। तो इनको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं कि इसको हमने बनाया कैसे है। और प्लीज़ वीडियो बहुत छो, छोटे होते हैं तो लाइक करने में भी संकोच बिल्कुल मत किया करिए, ये भी फ्री है लाइक करना। न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ फुल वॉच कर लिया करिए, रिक्वेस्ट है आप
आप सबसे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने लिया है ऑरेंज, मतलब आपको जिस फ्लेवर का बनाना हो ना आप वो फ्रूट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया था ऑरेंज, और ऑरेंज भी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, एक ऑरेंज में काम चल जाएगा हमारा। और फिर यहाँ पे लिया था गुड़, तो गुड़ को हमने छोटा छोटा सा चॉप कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए, या तो आप ऑरेंज ले लीजिए या कीनो ले लीजिए, दो में से एक। तो मैंने यहाँ पे लिया था ऑरेंज। फिर हम क्या करेंगे कि इसको हेल्दी बनाने के लिए हेल्दी हेल्दी चीज़ें ऐड करेंगे। तो इसमें काली मिर्च, लौंग और इलायची का ये दरदरा पाउडर है। फिर मैंने यहाँ पे लिया था सौंठ, जो कि हमारी कैंडी को हेल्दी भी बनाएगी और टेस्टी भी बनाएगी, सर्दी जुकाम से भी दूर रखेगी सबको। फिर यहाँ पे जो ऑरेंज लिए थे ना, उसको बीच से ऐसे पार्ट में कट कर दिए थे, तो इस इसका रस निकालना भी फिर बहुत आसान हो जाता है। देखिए कितनी आसानी से इसका रस निकल जाता है। तो यहाँ पे रस निकाल लिए थे इसका जूस। फिर जो सीड हैं ऑरेंज के, इनको अलग कर देंगे, फिर हम यूज़ में लेंगे। तो उसके बाद हमने यहाँ पे रखा था कढ़ाई। तो जब हमारी कढ़ाई हो जाएगी गरम हल्की सी, तो उसी में हम डाल देंगे गुड़। और जब गुड़ गुड़ डालने के बाद फिर हम डाल देंगे इसी में ऑरेंज जूस। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसको डाल दिया है। फिर अच्छे से इसको मेल्ट होने देंगे। तो ये देखिए हम इसको अभी थोड़ी देर तक मेल्ट होने तक अच्छे से गुड़ को मेल्ट भी हो जाने देंगे और थोड़ी देर पकने देंगे, जब तक कि इसमें बहुत अच्छे से झाग नहीं आ जाता है। तो इसमें झाग बहुत अच्छे से आने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको ना हम एक कटोरी में पानी लेंगे और पानी में डाल के हम इसको चेक कर लेंगे। तो चेक कैसे पता चलेगा हमको, तो इसका एक तरीका है कि जैसे ही हम इसमें पानी में डालते हैं ना, तो अगर ये गुड़ हमारा खिंच रहा है, मतलब ये जो हमने बना रहे हैं चाशनी, तो अगर ये खिंच रही है मतलब ये अभी अच्छे से नहीं हुई है, तो अभी हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे।
फिर थोड़ी देर पकने के बाद मतलब दो तीन मिनट पकने के बाद फिर मैंने दोबारा इसको डाल के देखी थी तो ये कुछ इस तरीके से हो गया था। अब ये जो हमारा बैटर है ये कंप्लीट है बनने के लिए। तो ये देखिए, इसको डालने के बाद ना अगर ये पक मतलब तोड़ने में अगर इसमें कट की आवाज़ आती है, ये बहुत आसानी से अगर ये टूट रहा है मतलब ये हमारा बैटर एकदम परफेक्ट है अब कैंडी बनाने के लिए। तो अब अब हम इसी स्टेज पे हम सारी चीज़ें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने वही पाउडर जो मैंने लिया था, काली मिर्च, लौंग और इलायची का, तो वो डाल देंगे और उसको डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर देंगे कुछ इस तरीके से। फिर और भी चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पे मैं डाली हूँ डेसिकेटेड कोकोनट, वो हो तो वो डाल दीजिए, नहीं तो नारियल किसके डाल दीजिए, नारियल का जो गोला आता है, इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, तो वो भी डाल दीजिए। और फिर हम डाल देंगे सौंठ, इससे भी फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है ना। तो ऐसे करके डाल देंगे, क्योंकि हम अपने घर में बना रहे हैं तो हम हेल्दी हेल्दी चीज़ें सब कुछ डाल सकते हैं। फिर हमने यहाँ पे लिया है मोल्ड, जिसमें कि डाल के हम बनाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा बैटर है इसको हम स्पून की सहायता से, मतलब बहुत बड़ा चमचा नहीं लीजिए, छोटे से स्पून की सहायता से गरम-गरम ही आप ये मोल्ड में डाल दीजिए, क्योंकि अगर थोड़ी सा भी अगर ठंडा हो जाएगा ना तो फिर ये डालने में दिक्कत होगी, इसलिए गरम-गरम में ही छोटी स्पून से आप इसमें भर दीजिए। तो मैंने कुछ इस तरीके से भर दिया है और पाँच मिनट के बाद ये मतलब ये जो हमारी कैंडी है ये निकालने के लिए एकदम तैयार हो जाती है। तो हमने निकाल लिया है, मतलब इसमें हो गए थे पाँच मिनट हो गए थे, तीन चार मिनट में ही ये ठंड, मतलब जैसे ही ठंडी होगी ना ये बहुत अच्छे से जम जाती है। तो और इसको निकालना भी बहुत आसान है। तो ये देखिए हमारी कैंडी एकदम बनके तैयार।
तो ऐसे करके ही हम अपनी सारी कैंडी निकाल लेंगे। इसमें अलग-अलग शेप दिए हुए हैं तो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और बनाना भी इनको बहुत ही आसान है। मतलब ये देखिए, ये हार्ट वाला शेप है, फ्लावर वाला शेप है, बहुत सारे शेप हैं इसमें। तो ये लीजिए हमारी कैंडी बनके एकदम तैयार हो गई है। तो ये लीजिए, आप भी खाइए और आप भी घर में ज़रूर बन बनाइएगा या बनवाइएगा, लेकिन कुछ भी करिएगा खाइएगा ज़रूर बनवा के या बना के, बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो जब हम इतनी आसानी से बना सकते हैं घर पे ही, तो बाहर मार्केट वाली क्यों मंगाएं, है ना भाई, अपने बच्चों के लिए। तो <laughs> घर पे ज़रूर बनाइएगा। Thank you so much full watch करने के लिए। मिलते हैं किसी new recipe के साथ या न्यू व्लॉग के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने।